हेलो एंड नमस्कार दोस्तों उन्नती कंपेडिशन क्लासिस में आप सभी का फिर से एक बार हार्दिक स्वागत है आज हम बात करेंगे वीडियो की मुगल समराज्य समाने ग्यान जो जो बुक है व्यूसेंड की ये इसका होगा भाग 9 मुगल समराज्य में जो जो सासक रहे उन सबके एक लिस्ट मैंने आपके सामने यहां पर दिखाई है और इन सभी के बारे में हम लोग आज बात करेंगे वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूंगा कि मैंने लास्ट संडे एक लाइव स्ट्रिम करा था जिसमें मैंने कहा था कि मुझे इस बुक के पीडियाफ की रिक्वार्मेंट है कोई भी स्टुडेंट अगर मुझे की पीडियाफ भेजता है मोबाइल से स्कै पीडियाफ की जो क्वालिटी थी कैमरे की क्वालिटी उनकी कुछ खास नहीं थी तो इसलिए मुझे उनको रोकना पड़ा केवल दो स्टुडेंट थे ऐसे केवल और केवल दो स्टुडेंट जिन्होंने ट्राय करा बस बाकी की डिमांड आती रहे कि सर जोग्रफिक अप् कऊंट में टाइम बहुत लगता है कुछ खर्चे भी आते हैं इसमें जैसे मंन्तली नैट का खर्चा आता है वीडियो रिकॉर्डिंग जैसे हम डिवाइस से करते हैं जैस सौफटर से करते हैं उसका खर्चा होता है फिट ताइम खर्च होता है मैंने यृप को दिखा यह के लिए तो शायद कुछ रोगों को यह लगा एक स्टुडेंट को यह लगा था कि मैं शायर अपने खर्चे गिनवा रहा हूं तो उसने मुझे 30 रुपे ट्रांसर करें थे मेरे अकाउंट में तो मैंने उसको सौर पर सेम टाइम पर आदे घंटे गंदे रिफंड कर दिये 30 रुपे का सौर पर पता नहीं उसने क्या सोच के मुझे यह कॉंट्रिबूट करा मुझे समझ नहीं आया बाकि मैंने फिर ज्यादा उससे बात नहीं करिया तो प्लीज इस तरह का आज भी सुन रहा होगा तो बस प्यारे बच्चो आप प्लीज ध्यान रखेगा यह 20 रुपे 10 रुपे पांच रुपे का कॉंट्रिबूट प्लीज मत करिये मुझे पता है कि बुन-बुन से घड़ा भरता है लेकिन मुझे इस बुन-बुन से घड़ा अभी नहीं भरना ह ठीक है जब आप एलिजिवल होंगे अभी ठीक है कि आपका हाथ टाइट है आप नहीं दे पा रहे हो जॉब करते हैं घर की घर में कुछ पैसा भीजना पड़ता होगा तो आप चलने दीजिए बड़ चोटे मुड़ी हो सही हो कोते हैं जैसे कि मैं आपसे PDF मांग रहा हूं डिजिए लास्टाइब मैं आपसे बहुत बोला वीडियो नहीं बन पा रहा है जो पहले की जो फाइल थी जो पीडियाफ था उसमें वीडियो की क्वालिटी पीडियाफ की साफ नहीं आ पा रहा है तो सब मैंने आपको प्सांच डिसकस करा था लग्यों उसके बाद आप यह करते हो कि आप मुझे 15 रुपे 30 रुपे भेजेंगे पहली बार उसने करा मुझे सेंड मेरा दिसम्बर से चैनल बन रखा तब से मुझे पहली बार किसी ने सेंड करें है वो 30 रुपीज से उसे उपर नहीं थे मुझे याद रव तक तो अब लगाए कि आप इस तरह से कांड़िबुटे कर रहे हैं यह इस मत करें वरना शायद मैं इस चैनल को कुछ टाइम के बार डिलीट करने की कगार पर हूँ क्योंकि टाइम बहुत ज्यादा कंस्यूम हो रहा है और सपोर्ट करने वाले कुछ खास सपोर्ट अब नहीं कर पा रहे हैं अब के सब्सक्राइबर ने के बार कमेंट्स कराओं मुझे सपोर्ट नहीं करा किसी भी एंगल से तो शायद मैं चैनल को जब भी डिलीट करूंगा तो मैं आपको बता दूंगा फिलाल जब भी होगा मतलब बहुत जल्द होगा क्योंकि टाइम बहुत कंस्यूम हो रहा है और परती है रिकॉर्डिंग अगर बीच में कुछ जाला साउंड आता है बेक्गराउंड से तो पुरी वीडियो को क्लोज करना पड़ता है दुबारा से स्टार्डिंग करने बढ़ती है अगर आगी तीस मेंट को रिकॉर्डिंग बन रही है और चौत्य मेंट पे ही या मानि परिये ध्यान से इमानदारी से पड़िये उसको रिवाइज करें और यह पेटेम वाला कंसर्फ प्लीज इस तरह का पेटेम प्लीज मुझे कोई भी स्ट्रेंट मत दिखाना यह मेरी आप से एक रिक्वेस्ट है बीस रुपे तीस रुपे पंदर रुपे वाला मैं इस ची नागेटिव इतना उसको ले करके बागी समझदार है चलिए बढ़ते हैं आगे आज हम बात करेंगा मुगल समराज्य के बारे में यह है लुसेंड बुक जैसे कि आप जानते हैं अगर आपको पास बुक नहीं है तो प्लीज इस बुक को पर्चेस कर लेना और वीडियो के स्कैनिंग करी है मैंने खुद करी है एक एक पेज को फाड करके भाक भाग साइट का इरिया नहीं मिलेगा स्कैनिग आए जैसे कि वुक Dann त्रे होती है ट्रे मैं paper jam हो रहा था चाल नी REAL भीध इसके paper की जो थीक हो हो बहुत कम है और सभर जो पेज लगता है तो इसका संस्थापक था वो कौन था इसका संस्थापक था आपका बाबर पहले से हालेट कर रखा है तो क्या था इसका बाबर था संस्थापक के बारे में बात करेंगे और बात करेंगे बाबर ने मुगलवंस की स्थापना करी थी और सांथ ही क्या करा था इसने इसने करा थ बादिशा, जो सब्द का उत्पत्ट्र करी थी, वो भी किस ने करी थी? बाबर ने करी थी. अब बाबर से समद्धित कुछ बाते हम पढ़ते हैं dispara कि बाबर का जनम कभ वहा था? उसके पुत्रों का नाम क्या था हम केवल याद करेंगे कि इसकी क्या क्या नीती थी तो सबसे वहले हम बात करेंगे कि इसका जनम कब हुआ था इसका जनम हुआ था 1483 इस भी में और इसके पिता का नाम क्या था इसका पिता का जो नाम था वो था उमर सेख मिड़जा और फिर हम बात करते हैं कि हिमायू के जो चार पुत्र थे उनका नाम क्या था हिमायू के चार पुत्र थे लेकि इसमें से जो फेमस था वो था हुमायू कामरान हिंदाल ने बहुत ही कमी अक्टिविटी करी थी लेकि हुमायू और कामरान काफी फेमस इसके पूत्र रहे जो काफी फेमस हुए बाबर ने भारत पर कितनी बार आकरमन करा आपसे एक्जाम में ये पूशता है तो वो करा था पांच बार कितनी बार पांच बार तो ये नोट सा बनाईए संस्थापक बाबर था मुगल का पत्पास्चाई की स्थापना करी थी बादसास को कहा जाता था इसका जर्म हुआ 1448 में पिता का नाम था उमर शेक मिड़ जा इसके चार पुत्र थे हिमाई और कामरान असकारी और हिंदाल लेकिन इसने क्या करा बाबर ने पांच बार भारत पर आक्रमना करा ये संख्या और आगे हम बात करते हैं पानीपत का जो पर्थम जो वहा था पानीपत का पर्थम युदय। मतलब की पानीपत का पहला वह था उसमें कौन सी नहीं निथी अपन गई थी उसको बोलते हैं तुघ opposite घ्डवान कर शने पहली बार इसमें से कर रखा है वह important है यह मैंने अपने लिए कर रखा कि मुझे जल से जल असानी रहेगी आपको highlight करवाने में पहले book में मैंने कर रखा है blue pen से highlight है उसके बाद में मैं इसको मार्कर से भी highlight कर दूँगा आपके लिए पड़ो और बढ़ो बस टार्गेट ही है बच्चो मेरा पानी बत का जो पर्थम वार हुआ था वो कब हुआ था आपसे मन्त और डेट नहीं पुछेंगा आपको यारखना है 1526 में ही ठीक है इसके जो पर्थम युद्धे बाबर के केवल हम बात कर करते हैं खानवा का जो युद्धवा था वह था 1527 में मतलब 26 27 29 26 27 29 25 27 25 29 आप याद करिए पानीपत का पहला वार खानवा चंदेरी घागरा पानीपत खानवा चंदेरी घागरा सिरीज आप याद रखेगा ठीक है किस-किस के बीच में हुआ यह आपको याद रखना है बा युद्ध भर की युद्ध निती थी, काफी सही निती थी, ईगनीट वह थी बाबर की और संन में कgoing रहा है? यह विजह यह रहा. तो पानीपत का पहला वार फंद्रा सो शभीस में, खानवा का युद्ध पंद्रा सो ażईस में, चंदेरी का युद पंद्रब त्थाइस में परिवार से प्राप्त करा था यह कोंदर की उपादी किसको प्राप्त थी तो वह प्राप्त थी ऑर किसको बाश को से युद विजय के भाथ में तो खानवाzar का युद गया ठीक बाथ 1527 में कब 1527 में तो बाबर साथ तो उसके भाब में क्या हो गया अगया उपादी के अजन्वर होया तीर तीस जन्वरी 1548 को यहर दे देने के कारण Rana Sangha के मृत्य दिया था 1528 में करीब 48 वर्ज़ की आईयो में 16 26 दियस दियस्वर इस वीको आज़रा में बाबर की डैथ हो गई थी प्रारमब में बाबर का सब था उसकी वाड़ी थी जो दफनाया गया था आज़रा के आराम बाग में लेकिर बात में क्या होगया काबूं में उसके द्वारा चुने गया इस्थान पर उसको दफना गया था देखे क्या होता था कि पहले जो राजा कि इस नहीं को जीता वहां पर नहीं भ्रहमर करा घूमें पिर उनकों अच्छा लागा काफिति इस्तान है गंडा यहां पर बैती है तो पूरा डिसाइड करते थे और एक खोशना पहले सही मरने से पहले डिसाइड कर ले थे कि मुझे कहां पर दफनाया जाएगा आगे बात करते हैं देखिए बाबर ने अपनी आत्म कता बाबर नामा की रचना करी बाबर की आत्म कता क्या होगी बाबर नामा तो ये इसकी आत्म कता दी बाबर के जिसका अनुवाद बाद में फारसी भासा में किसने करा था अब्दुरहीम खान खाना ने कौन सी भासा में अनुवाद करा था ये करा था अपकी फार्सी भासा में ठीक है बाबर नामा थी और इसका बाद में फार्सी भासा में अनुवाद हुआ अपनी आत्म कसा में बाबर ने अपचारिक बागों की योजनाव और उनके बनाने में अपनी रूची का वर्णन करा है और अक्सर ये बाग दिवार से घिरे होते थे जो करतीम नहरो द्वारा चार बागों में डिवाइड आयात कार मतलब एक rectangle के रूप में होते थे और चार समान हिस्तों में बटे होने के कारण ये चार बाग कहलाते थे चार बागों में डिवाइड होते थे इससे मुद्धिस को चार बाग चार बाग बनाने की परंपरा की सुरुवात अकबर के समय से हुई थी तो चार बाग की परंपरा की सुरुवात किसके सासनकाल में स्टार्ट हुई थी प्रारम हुई थी तो वो ही थी अकबर के समय में तो एक्जाम में ये भी पूछता है आप से ठीक है आप ध्यान लकिएगा अक्बर के समय में चार बाग बनाने की परमपरा की शुरूआता हुई थी बाबर को मुबहयान नामक पद्यशैली का भी जनमदाता माना जाता है एहरार का अनुवाई था बाबर का उतरधिकारी कौन था वो था हमाय। आपने देखा होगा एक एड आती थी टीवी पर कॉंप्लेंड की या हॉल्डेक्स की मुझे नहीं बता पापर यह उसमें था कि गाना आता था बाबर का बेटा हुमाईयो अब हम बात करते हैं हुमाईयो के बारे में इतना इथा अब आप सुचेंगे कि मैं एक लाइन आपको प्रक्यों की तरफ पढ़के सुनाओंगा तो शायद पुरी बुक को खतम करने में शायद तीन से चार साल लग जाएंगे जी हां वीडियो बन रहा है यह आप चाहाएं तो आडियो सुन सकते हैं और यह सीदे कट टू-कट बाते करी गई हैं कि एक लाइन आपको पढ़के सुनाए गई हैं तो देखिए देखते देखते हैं आपको मैं एक लाइन का बोलुगा के बात कर रहे हैं जो सबी एक्जाम के लिए काफी इंपारेंट हैं तो इसलिए दूकशा का इस सुबेदार था अपने पिता के निर्देश के अनुसार हमैयो ने अपने राजे का बडवारा अपने भाईयो में कर दिया इसने कामरान को काब सुलेमान मिर्जा को हमायू ने बदक्ष खां का परदेश स्वापा 1533 में हमायू ने दीन पना नगर की स्थापना करी थी ठीक है जैसी यह बैठा उसने बोला कि राजगदी पर बैठने के बाद में आपस में कुछ जगड़ा ना हो जाए कि राजगबार सारा तू ही ले रह करी थी 1533 में अब हम बात करते हैं चौसा का युद्ध जो ये चौसा का युद्ध है ये 25 जून 1529 में सेर खां एवं हमायू के बीच में हुआ था किस किस के बीच में हुआ था सेर खां और हमायू की बीच में स्थित हुआ था के बीच में हुआ था और इस युद में सेर विजई रहा इसी युद्ध के बाद सेर खाने सेर सा की पद भी ग्रहन करी थी बिल गराम या करनोच का जो युद्ध हुआ था ये कब हुआ था ये स्टाइट हुआ था 17 मई 1540 में सेर खान एवं हमायू की बीश में लड़ा गया था तो एक्जाम में आपसे ये पूछता है कि बिल गराम या करनोच का जो युद्ध है ये किस किस के बीश में हुआ था ये हुआ था हमायू की बीश में और सेर खान के बीश में इस युद में भी हुमायू पराजित हुआ, सेर खाने असानी से आगरा इवं दिल्ली पर कबजा कर लिया बिल ग्राम युद के बाद हुमायू सिंध चला गया, जहां उसने पंद्रा बड़सों तक गुमकडों जैसा अपना जीवन वेथित करा निर्वासन के समय हुमायू ने हिंडाल के अध्यात्मिक गुरू फारस वादी सिया मीर बाबा दोस्त उर्फ मीर अली अकबर जामी की पुत्री हमीदा बानू बेगम से 29 अकस 1541 को निगा कर लिया, विभा कर लिया कालंतर में हमीदा से ही अकबर जैसे महान समराट का जनम हुआ, तो मतला अकबर की माता का नाम क्या हो गया, अकबर की माता का नाम हो गया हमीदा बानू बेगम 1555 में हमायू ने पंजाब के सूरी सासक सिकंदर को पराजित कर पुने दिल्ली की गद्धी पर बैठा, हमायू द्वारा लड़े गए चार परमुख युद्धों का, जो क्रम है वो किस प्रकार से आप याद रखेगा, बात कर रहे हमायू की देवरा का युद्ध 1531 में, चौसा का युद्ध 1531 में, बीलिगराम का युद्ध 1540 में, एगम सिरहंद का युद्ध हुआ था 1555 इस्वी में और एक जनवरी 1556 को दीन पना के भवन में पुस्तकाले से गिर करके सीडियों से गिरने के कारण हमायू की डैत हो गई तो देखिए, यहां से एक कोशन एक्जाम में आता है कि किस सासा के पुस्तकाले के सीडियों से गिरने के बाद मृत्त हुई थी और अंत हुआ था, तो उसका नाम है हुमायू, ठीक है यह एक सेकंड फ्रोड था, वहां से यह किताब लेकर के नीचे आ रहा था, तो किताब का वेट अक्चुली बहुत ज़्यादा था, यह अपने हाथ में खुदी अपने बुक पकड़ता था, पीछे दास वगर होते थे, दासी वगर होती थी लेकिन यह क्या करता था, बुक इस पुरा खराब कर दिया, और गिर करते इसकी डैथ हो गई, तो याद रखिया कब हुई थी, 1556 में, दीन पना भवन में एक लाइब्रेरी थी, लाइब्रेरी की सीडियो से गिनने के बाद में इसकी डैथ हो गई, तो तीनों चीदिया आपको यह या रखनी है, डैथ, औ और कौन सा भवन था, भवन का नाम, दीन पना भवन, और यह क्या थी, इसमें एक लाइब्रेरी थी, लाइब्रेरी से गिनने के बाद में इसकी डैथ हो गई, राइट बच्चो, शायद आपको यह किलिर हो रहा होगा हर चीज, कम पढ़ो अच्छा पढ़ो, ठीक है, एक हुआ है, जिस की चचेरी बेहन थी, लाइब्रे में इसकी कपड़े शाज़ करता का भी गई पहन स काफ। अब हम बात करते हैं सेड़ साह के बारे में सूर समराज्य का संसापक कौन था सूर समराज्य का संसापक जो था अफगान वंसिय था यही सेड़ साह सूरी सेड़ साह का जो जनम हुआ था वो हुआ था आपका होसियारपुर में जमिदार थे फरीद ने एक सेर को तलवार में फरीद नाम था इसके बच्पन का सेर सा सूरी के बच्पन का नाम किया था फरीद था अभी हम बात करेंगे फरीद सेर सा नहीं बोलेंगे हम इसको ठीक है सेर सा सूरी भी को नहीं बोलेंगे तो अभी जो फरीद था छोटा बच परसन होकर इसके बहादरी पर परसन होकर बिहार के एक अफगान थे कहां के ये थे आपके बिहार के एक अफगान जिनका नाम था मुहमद बहार खां लोहानी ठीक है उन्होंने परसन होकर के इसको सेर खां की उपादी दी सेर सहा बिलगराम युद्ध के बाद दिल्ली की के करम में 22 माई 1525 को हुई थी और कालिंजर का सासक कौन था कालिंजर का सासक का नाम था कीरत सिंग क्या था कीरत सिंग सेड़सा का मगबरा सासराम में जील के बीच ऊचे टीले पर निर्मित किया गया था सासराम में ठीक है ये ऊचे परवत पर इसका मगबरा बनाया गया था देखिए आप बुक को लेके बैठता है और यह सब चीज़ जो मैं हालेट कर रहा हूं यालो से वह आप खुद भी हालेट करना अपनी बुक में ठीक है और बुक को पर्चेस करने का आप शकता नहीं है अगर आप पास ओल्ड बुक है तो उसको उठा सकते हैं देखिए उसमे एक एक लाइन भीकुल सेम है और नई बुक में भीकुल सेम है जिसके बस नई बुक है वो नई बुक उठाईए उसमें आपको सेम डिट्टो प्रिंटिंग मिलेगी और आप उसको भी हालेट कर सकते हैं अगर आपको रियल में बुक नहीं है तो अगर आप बुक पर्चेस करना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शिंस बॉक्स में दूंगा वहाँ पर किलिक करके आप बुक को पर्चेस कर सकते हैं अगर आपको बुक पर्चेस करने का बिकुल मूर नहीं है और नहीं आपको बस बुक है डायक नोट्स बनाना चाहते हैं अब डाय सहा, उसका नाम था, सिर्षाथ नियुड ने भूमी की माप के लिए बातिस अंक वाला सिकंद्री गंज और सुन igator का परियोग करा तो देखिए, एक्जाम में के बलब स्विंद in the का екJason करा था, कौन से अहत्व ने कर도 तो वो कि ठा है था, इसने से लून और कबूलियत एवं पट्टा प्रथा की सुर्वात सेर सहा के द्वारा करी गए थी कोई भी प्रथा होती है प्रथा काफी इंपारिन होती है और किसने सुर्वात करी थी वो नाम पूछता तो वो सुर्वात करी थी आपकी कबूलियत एवं पट्टा प्रथा की सुर्वात कर करा ठीक है आप पटना ये पाटली पुत्र को पटना के नाम से पुने इस्तापिद करा अब देखिए काफी इंपोस्ट वॉच्चन से एक जाता है देखिए गरान टॉर्ण ट्रंग करोड जो रूठ हुई तो इसकी मरमत का कारे किसने करा था या यह किसने बर्वाई थी इस गुए तो कुछुमिन्हार का नाम उसके नाम पर बढ़ गया तो सेल सहा ने केवली सकी मरमत कराइन यह रोड है तो फानलि क्या हो गया इस वालाब पर यह पर गया तो ग्रांट रंग रोड का निर्मान किसे ने पहले आपको इसके सासनकाल टोटे कप से कपता रहा था वो याद करना है समराट अकबर का जो जनम हुआ था वो हुआ था आपका 1542 में कब हुआ था 1542 में और हमीदा बानू बेगम जैसे अभी हमने कुस्ते में पहले देखा था इसके गर्ब से इसके उत्पत्ते हुई थी अकबर की और राणावीर साल के महल में हुआ था अकबर का राज्य बिशेग जो हुआ था वो 14 फरवरी 1556 को पंजाब के कला नौर नामकिस्थान पे हुआ था अवस्ता काफी कम थी इनकी वह जलालु दिन मुहमद अकबर बाजसाही गाजी की उपादी से राज सिंग आसन बर बैठे बैरम खा 1556 से लेकर के 1560 तक अकबर का सन रक्षक रहा पूरी जो युद की नीती सिखाई वो किस ने सिखाई थी 1556 से लेकर 1560 तक के वीच में बैरम खाने तो अकबर द्वारा जीते गए परदेश कौन कौन से हैं देखिए पहले से मैं ट्रिक लगा रखा है जो जो इंपारेंट है गोडवाना एक शेत्री जीता था उस समय उसके साथ कौन था वीर नारायन एगम दुरगावती कब था वो वर्स क्या था 1564 तो अकबर के द्वार आज जीते गए जो भी परदेश से वो मैं हालेट कर रहा हूं गोडवाना मेवार कि काली anything कर शेधिकनेर आपको याद करना है और आपको याद करना है गुजराग कि उसके बाद आपको याद करना है सिंद्य हमिर्द्ध्ना आपके एक्जाम के लिए और इंपर्टैंट है आपका बिलूचिस्थान और कंधार अभी वैसे कुछ बच्चे जो स्मार्ट बच्चे हो तो उनको लग रहा होगा कि यार्फिस सभी तो आपने हालेट कर दिये तो मैंने हालेट कितने करें चलो मैं गिनवा देता हूं ठीक है के वर मैंने हालेट करें एक, दो, तीन, चार, पांच, छैन, साथ, आठ, आठ करें हैं उननीस में से जो इंपार्टेंट है अगर आपो यह ज़्यादा लग रहे हो तो पिलीज इसको नोट मत करिएगा लेकिन जो समझदार बच्चे है पिलीज वो नोट करिए इसको याद करिए वर्स कौन सा था और चांद बेबी और वर्स था 1599 पानीपत की दूसरी लड़ाई दूसरा जो वार हुआ था पहला जो हुआ था 1526 में और दूसरा जो वार हुआ था वो हुआ था 1556 में अकबर और हेमो के बीच हुआ था कब हुआ था हेमो और अकबर के बीच में हुआ था सैकिंड वार मुबारक Khan नामक यूवग ने बैरम Khan की हत्या कर दी चेहत्तर में और इस युद में मुगल सेना का नेतरतु मान सिंग और आसफ खाने किया था अकबर का सेनापती कौन था उस समय अकबर का जो सेनापती था वो था मान सिंग मारणा परताप की जो डैथ हुई थी वो थी 57 एर के थे इनके उम्र जो थी 57 वर्स थी और 19 जनवरी 1597 को इनकी डैथ हो गई थी आप हो सके तो पूरा डेट भी आप याद कर लिजे गुजराद विजे के दुरान अकबर सबसे पहले पूर्त गालियों से मिला और यहीं उसने सबसे पहले समुंदर के दरसन करे थे दरसन किसके करे थे समुंदर इसके दरसन किसके साथ करे थे अकबर ने पुर्त गालियों के साथ में वो मिला उसने समुंदर देखा वाओ इतना प्यारा समुंदर और आगे बात करते हैं देखिए कि अकबर ने जैन धर्म के जैनाचारिये हरी विजय सूरी को जगत गुरु की उपादी परदान के थी राजस्व परापती की जपती परणाली ये फोकस करी जपती परणाली अकबर के सासनकाल में बहुत परचलित रही बहुत फेमस रही जपती परणाली और अकबर के दिवान का जो नाम था मतलब खत्री जाती का था ये टोडर मल और उसने देह साल वेवस्था लागू करी थी और ये देह साल वेवस्था कब लागू होई थी किस वर्स लागू होई थी तो ये होई थी 1580 में ये काफी अच्छा कोशन्स है ये अग्जाममें के बर पूशता है अब से अकबर के दरबार का परसिद संगित कार कौन था? तांसेन अकबर के नौरति ने थे उसके बारे में हम आगरे बात करेंगे और उसके बात हम बात करते हैं देखिए डेरेक हम पहुसते हैं अकबर के सासन पनाली की परमुक विशिस्ता क्या थी? मनसबदारी पर था अकबर के सासन काल की सबसे फेमस जो थी विशिस्ता थी अकबर के समकालीन परसिद सुवी संथ का नाम बताईए क्या नाम था उनका? एक्जाम में ये कोशन से हाँ से बनता है तो आप याद रखिएगा सलीम चिस्ती जो थे समकालीन थे किसके अकबर के अकबर के काल में काफी फेमस थे एकबर के मिर्तीं सलाइ अक्टोवर 1605 हिस्तॐव ने में हुई थी इसे आगरा के निकट सिकंद्राबाद में दफना गया था इस ता पत्ते कला के छेतर Irish में अकबर की महत्मर करते है कौन थी मतलब की कौन کون से दिल्ली में हिमायों का मकबरा बनाया था आगरक लाल किला इसने बनवाए था फतैपुर्सिक्री में साही महल दिवाने खास, पंच महल बुलंदर वाजा जोदावगय का महल, इबातत खाना, इलाबाद का किला और लाहुर का किला ये सब क्या थी इसकी जो काल था उस तमय इसने किले इतने बनवाए थे पहले के राजा मारजा वैसे बहुत खर्चा करते थे हैं काफी दिल खुश होता था उनका मनला कि ठीक है ये खर्चा कर दे वो खर्चा कर दिया तुक्कि पहले अक्चली सोने के शिडिया थी पैसे कमी नहीं थी आज के ताइम पर चोटा से 50 गच का आप किसी सीटी में दिली मुंबई कैलकाटेचे नहीं जैसे मालब की हाई टक सीटी में अगर पचास किसका मकान लेने बैठा होगे तो दाथ खटे हो जाएंगे और ये देखो कितने महल बनाते थे चलिए ठीक है महल बनाया तो ठीक है हम देखने जाते हैं और चलिए बढ़ते हैं आगे फिलाल कि को सुसोबित करने के लिए नौरतन थे कौन कौन से थे उनके नाम क्या थे अबूला रए मिप्लARA का बड़ा भाय फैजी अग्बर के दर्वार में राजकवी के पत्पर आसिन था और अबूल फजल ने अक्पर नामा गरंद की रचना करी थे अक्बर नामा किसने लिखाता तो वो लिखा था आपका अबूल फजल ने वह दीन-े-ई-लाइं धर्म का मुक्य प्रोहित भी था और बिर्बल के बचना का नाम क्या था महेस दास क्या था महेस दास अकबर के सांथ बिर्बल लगता कि अकबर बिर्बल आटॉमेटिक बिर्बल निकली जाता है कभी कभी आस मैं आपको बताना चाहूंगा वो था युसुफ जाईयों का विध्रोव के दोरान बीरबर की हत्या हुई थी ये मारा गया था कभी-कभी वो युद्धा नाम भी पूछ लेता है शायाद इस बुक में आगे आएगा फिलालम देखते हैं कि कष्ठा भरण और वाणी विलास क की उपादी की थी तांसेन को अकबर ने भगवान दास मतला आमीर के राजा भारसेल के पोत्र को अमीर उल उम्रा की उपादी दी थी और देखी यहां पर आगे आपका युसुफ जाईयों के विद्रों को दबाने के लिए दुरान बीरबल की हत्या हो गई थी तो यह आप रखिएगा काफी फेमस युद्रा था और मुगल समराट अकबर ने अनुवाद विभाद के स्थापना करी थी और रजम नामा युद्र की पुस्तक थोड़ा पढ़ लेते देखिए नगीम खां अब्दुलकादीर बदायुनी तथा सेख सुल्तान ने रामायड एबन महा बारत का नाम जो रखा था वो रखा था रजम नामा रजम नामा किस का नाम है महा बारत का रामायड का तो आप याद रखिएगा महा बारत का पंच तंतर का फार्सी भासा में अनुवाद फार्सी भासा में जो अनुवाद किया था वो करा था अब्दुल फजल ने अन्व रहीम खान खाना ने तुजुक ए बाबरी का तथा फैजी ने दिरावती का फरसी में अनुवाद किया था तो ये सब इसके रचनाकार थे जो अनुवाद करते थे तो इतना नहीं पुछेगा अकबर के काल को ये कोशिंस काफी इंपोर्टेंट देखिए अकबर के काल को अकबर ने बीरबल को कवी पर्ये बोला नरहरी को क्या बोला महा पात्र बोला कवी पर अडंवी परे दोनों खो आधि अलगेज को बाड़ी legs को बोला कवी प्रे यह और नरहरी माहा पात्र बुलन दरवाजा का निर्मान अकबर ने गुजरात विजय के उपलक्षे में कराया था और चार बाग बनाने की प्रंपरा अकबर के समय में स्टाट हुई थी ठीक है चार बाग की वास्तमी जो प्रंपरा स्टाट हुई थी वो ही थी अकबर के सासनकाल में अक्बर ने सीरी कलम की उपादी जो दी थी वो दी थी किसको अबूसमद को अबूसमद को क्या दी थी सीरी कलम की उपादी दी थी और बात कर रही जाए जड़ी कलम की उपादी जो दी थी वो दी थी मुहम्मद हुसैन कस्मिरी को और मुगलो की राज के भासा क्या थी उसका नाम क्या था उसका नाम था फार्द सी याद रखे है क्या नाम था उसका फार्द सी अकबर नकारा नामक वाद्दे यंत्र बजाता था अकबर जो नकारा था नामक वाद्दे यंत्र बजाता था अकबर जो था कौन से यंत्र का प यहांगीर के सबसे बड़ा पूत्र था जहांगीर नियाए की जंजीर के नाम से इसको जाना जाता है जहांगीर को नियाय की जंजीर के लिए याद करा जाता है यह जंजीर क्या थी सोने की बनी थी अगर आप आगरा में रहते हैं तो आगरा का किला अगर आप देखने जाएंगे तो आपको यह जंजीर देखने को बड़ी असानी से मिलेगी जैसे आप एं इंजीर देखने वो जाना है ठीक है आप जाईएगा इंजॉय करिएगा जहांगीर के सबसे बड़े यो पुत्र थे उसका नाम था खुसरो ठीक है खुसरो ने अब उसने पता लगाया तो पता के चला कि सिक्कों के पाचवे गुरू अरजुन देव थे उन्होंने इसको फटे पे चड़ाया मतलब इसको उकसाया कि अपने पिता के विरूद युद्ध करो और उसके बाद करा अरजुन देव को फासी दिलवा दी ठीक है अग्जाम में उसके वजीर, malik, ओंबर के बिरूद सफ़लता से खुशो कर जहांगेर ने खुर्रम को सहा जहां की अबादी से नवाजा आगल इसक्रेंगेar और जहांगेर ने सोलह सो ग्यारा में उससे विवा कब करा था सॉलह सो ग्यारा में करा था और उसे नुर महल एवं नूर जहां की उपादी से नवाजा था नूर का मतलब होता है काफी सुन्दर्था तो यह सुन्दर्था का क्या है महल है ऐसा कहता था रूसको ठीक है और नूर जहां के सम्मान में जहां गिरने क्या करा था चांदी के सिक्के चलाए थे नूर जहां के सम्मान में जहां गिरने किस प्रकार के सिक्षे चलाये थे चांधी के सोने के ऑपशन देगा आप को लोगएगा सोने के सिक्षे यहां पर आगे हम बात करते हैं कि इतिमाद उदूला की उपादी जहांगेर के गियासबेकgado साही दिवान बनाया एवं इतमाद उद्दोला की उपादी धान करी थी नूर जहां की मा थी असमत बेगम ने गुलाब से इत्र निकालने की वीधी खोजी थी नूर जहां की मा ने वैसे वास्ता में असमत बेगम जो थी उन्होंने गुलाब से परिफ्यूम बनाना सब को भी आघाए था आगे बात करते हैं जहांगीर के पांचों पृत्रों के नाम आपको याद अखने हैं पांचों फृत्रों के नाम जो है अपका फुस्रो परवेज सेहरник और जहांदार सिदे हम बढ़ते हैं कि हमज नामा का विसाय क्या था यह था चित्रकला जो हमजा नामा है उसमें अलग अलग चित्रकला मुगलों की काल में कौन गौन सी थी वो सब इसमें बखान उसका करा गया है आगे हम बत करें जहांगीर के समय को चित्रकला का सुनकाल कहा जाता है यहा हम बात करते हैं जहांगीर के मखबर का निर्मार करा था वो गरा था नूर जहां ने जहांगीर के सासनकाल में जो था कैप्टैन हॉकिंस पर थ्वाड़िक्त happened यहां पर आया था लेगी पर्थम आपसे एक्जाम में पूछता है हमेशा तो आप याद रखेगा हॉक किन्स और सहाजा के बारे में बात करेंगे जहांगीर के बार सिंगासन पर बैटने का जो राइट रखता था वो था आपका सहाजा और सिधे हम बात करते हैं कि इसने नूर जहां को दो लाक रुपे परती वर्स के पैंसन दे करके लाहुर जाने को कहा तो इसकी माँ थी एक्षुली यह और इसको पेंशन के रूप में इसने बोला कि आप साल कम उससे दो लाक रुबर ले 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 ना और वहां पर आज़ी इसको पेंशन शमझो और मुझे मेरा कारे प्लीज करने दो मेरी माँ ठीक है है तो साहजाने आस्व ख् Serv का को वजीरपद एवा महावतख कहाण को कान काना की उपादी से नावाजा था और मायूर सिंगहासन का निर्मार किसने करा था दिखिसे हों करते बात करत अगर आपने खली देखा है खली के बात करना हूं जो फिलाल फाइटर है जो कुस्ती करता है खली ठीक है तो जितनी हाइट है जितनी है खली अक्षिली मतलब करके हैल्थवाइस ठीक ठाक है ना एक्षिली ठीक ठाक निए बहुत सही है है तो मानते कि सहाजा कर जो अकार था स साइस तक वह खली के समान ही था अगर आपको भी लाल के लिए में जाते हैं तो आप देखेंगे सहा जाके वस्तरों को आप देखेंगे वहाँ पे उनका पहनावा उनकी जो मतलब की कुर्टे वगरा होते थे ठीक है जो वह कपड़े पहनते ते लंबे चौड़े होते थे तो आपको साफ चलेगा आइडिया पता कि हायर लंबे चौड़े कोड़े मतलब किसी लंबे चौड़े इंसान के होंगे ठीक है तो वास्ता में इसका हाइट वगरा सब सही थी इसके तो मैयूर सिंखासा का निर्मार इसने कराया था सहा जाने तो इस तरह से मैं आपको बताया आँगा तो शायद बच्चे बोर हो जाते हैं वीडियो को कम वाच करते हैं और वाचिंग टाइम बहुत कम दिखाई देता है देखे सहाजा के सासनिकाल को बोलते हैं इस्था पत्य कला या स्वान जूग और उसके बाद हम बात करते हैं सहाजाने 1638 में अपनी राजधानी आगरा से दिल्ली लाने का फैसला करा ठीक है दाही ने तटपर के आया सहाजानाबाद की नीव डाली जमना नदी के दाही ने तटपर ठीक है कौन सी नदी पर उसने सहाजानाबाद की नीव रखी तो वो थी जमना नदी तो नदी का नाम आपको याद अखना है और आगरा कि जामबो-ध्रियो का निर्मार्ड जो था सहा जा की पुदृ का नाम क्या था उस्य कि आ धिली में का निर्मार्ड कर आथा उसने क्या का नाम क्या था का नाम था दा जारुल बक्का नामक कोल्स था उसका मरमत कर तक यह चुछ उसने उसका निर्मार करा जो मरमत करवाता है वह चीज्च हो जाते हैं जैसे कि मेना बताया था ऐसके कुछ टेप बहले को तो मिनार के बारे में और ग्रांड ट्रंक में हैं आगे हम बात करते हैं देखिए कि 15 एप के बेच में और इस यूद में क्या ओगया दारा की प्राज्य हुई देखिए पंदरह अपरईयर को यूद्वा, दोबारा व उठा इसने दार्रह की प्राज्य हुई दारा हार गया लेकिन उसने हिम्मत नहीं आहीं दोबारा वो देखिए एक महिने के लिए देखे क्या होता है कि फाइली कुछ नी कर रहा और ने बोला किया यह परिशान कर रहा अब इसको मारना ही बढ़ेगा तो इसको क्या करा इसलाम धर्म की अविलना का इल्जाम लगाया और उसके अपराद में इसको हत्या कर दी किसकी दारा की तो यह दोनों चीजिए आप याद रखिएगा क्योंकि अक्छली पहले ऐसी होता था कि अगर मारना है तो मारना है कोई भी धारा लगा करके उसको मार दो आगे हम बात कर करेंगे सासनकाल कब से कब तक रहा और दिलरास बानों बेगम के साथ औरंग जब का क्या हुआ था निगाह हुआ था देखिए निकाहवर्ड आप लोगों शायद ना पता उसको बोलते हैं विवा ठीक है तो इसकी वाइप का नाम किया था दिलरास बानों बेगम देवराई के युद में सफल होने के बाद 15 मही 1659 को औरंग जेब ने दिल्ली में परव्यस करा ठीक है 1659 में दिल्ली में औरंग जेब ने अपना पहला कदम रखा जो सफल रहा था उस युद का नाम क्या था देवराई युद के बाद में ठीक है दोनों नाम प्या रहा थ तो इसने दुबारा से 5 जून 1659 को दूसरी बार अपना राजजी भीशेक करा है और बात करते हैं देखिए औरंग जेब के गुरू का नाम क्या था औरंग जेब के जो गुरू थे उनका नाम था मुहम्मद हकीम मीर मुहम्मद हकीम औरंग जेब सुनी धर्म को मानता था किस धर्म को मानता था और उसे जिंदा पीर कहा जाता है किसको जिन्दा पीर कहते थे तो यह कहते थे हम लोग Laurent Jep को आगे हम बात करते हम देखेए औरंग Jep ने एक कर लागू करा था जजिया कर शायद आप कोचे से पता होगा जजिया कर क्या होता था और यह किस के द्वारा लगाया गया था इसके सुरुवात करी थी 1679 में ये वर्स भी important है और ये किस ने लगाया था, implement किस ने करा था, लागू किस ने करा था, ये करा था, औरेंग जेब ने उसके बाद हम बात करते हैं, केवल केवल, important fact कि ये औरेंग जेब के समय हुए जाट विद्रो का नेतर्थव करने वाला क्या था, गोकुला एवं सासाराम ने इसका नेतर्थव करा था, और 1670 में तिलपत की रडाई में जाट परास्त हुआ, गोकुल की मौत के घाट उतार द में याद रखेंगा भरतपुर राजवन्स के नीव, औरंग जेब के सासनकाल में जाट नेता सासराम के भतिजा था, चूरामन, उसके बाद हम बात करते हैं, औरंग जेब ने 1665 में हिंदू के जो मंदिर थे, उसके तोड़ने का आदेश दिया था, इसलिए इसकी जो परस अआपका जो मंदीर है, सोमनात का मंदीर है, वीर singles का मंदीर है, वीर सिंग دेव दौरा जहांगीर काल में, मत्रा में, निर्मित के, टे़रा मंदीर थे, टो इन सब को इसने तब़ा कराया, औरंग जेब की डयात कैसे हुई, थोड़ी से घ्याथ की बात करते हैं, फुरहास 20 सूबों के संक्रा कितनी थी तब थे 20 और औरंग जेब के सासनकार में मुगल सेना में सरवादिक जो थे हिंदू सेना पती थे सबसे ज़्यादा क्या था हिंदू सिनवती थे और हिंदू का मंदिरी हैं तुड़वाता था सोची ज़रा कितनी अजीब बात है और फ्रांसेसी यातरी फ्रांकोई बरनियर औरंग जेप के चिकेश सकते किसके चिकेश सकते औरंग जेप के चिकेश सकते अब हम बात करते हैं मुगल सासन विवस्ता के बारे में कि मंतरी परिस्त को क्या कहा जाता था ये कहा जाता था विजारत क्या कहते थे इसको इसको बोलते थे विजारत और उसके बाद हम बात करते हैं बाबर के सासन काल में वजीर पद क्या था काफी महत्मौन पद था भारत औरंग जिब के समय में असद खाने सरवाधिक 31 वर्थ सो तक दिवान के पत पर कारे किया और मीर भक्षी द्वारा सरखत नाम के पत्र पर हस्ताक्षर के बाद ही सेना को हर महीने वेतन मिल जाता था जब कभी शद्र नियाय विभाग के पर्मुख का कारे करता था उसे काजी कहते थे और समराट के घरेलू विभागों का परधान होता था जो घर की देखबार लगता था नौकर कितने काम करे कब क्या बने खाना काम बने किस सेज़ बने तो उसको बोलते थे मीर समान तो सूचना इवन गुप्चर विभाग का जो पर्धान होता था कम्म्निकेशन डिपार्टमेंट का जो है डाक या डाक लाय नग यह करता है। Speaking kwepe करता है ком्म्मिकेशन कांग करता है तो डाक चौकी परगना के मद्दे क्या हुआ था चक्ला नाम की एक नई पद्दि अपनाई गई थी नई नीती अपनाई गई थी और भूमी करके विभाजन के अधार पर मुगर्स अम्राज जीय की जो पूरी भूमी थी समस्थ भूमी को तीन भागों में डिवाइट करा था कितने भागों जाती थी जैसे कोई सैनी काम कर रहा है बड़ सरकार के पास में पैसा नहीं है तो क्या करें कि उसको भूमी दान कर देगी तो उसको बोलते हैं जागिर भूमी अगला जो है वो है आपका सयूर गल या मदद मास अनुदार में दी गई लगन हिन भूमी मतलब इसमें कोई ल जस वहेतू अपना ही जाने वाली जो पद्धि थी उसमें राई का उपयोग अकबर ने करा था तो वो करा था शेड सहाने अकबर के द्वारा करोडी नामक अधिकारी के नुक्ति 1573 में की गई थी इसे अपने चेत्र में चेत्र से एक करोड दाम वसूल करना होता था 1580 में अगबर ने दहसाला नाम की नवीन परणाली का उपयोग करा इस व्यवस्ता को टोडर मल बंदोबस्त भी कहा जाता है टोडर मल बंदोबस्त को अन्य किस नाम से जाना जाता है तो वो है आपकी ये व्यवस्ता कौन सी दहसाला नाम की व्यवस्ता आगे हम बात करते हैं देखिए कि औरंग जेब ने अपने सासनकाल में नस्क करनाली को अपनाया और किसानों को तीन वर्गों में बाटा इसने हैं ठीक है किसानों को तीन वर्गों में डिवाइड करा पहला था खुदा बक्ष ये किसान उसी गाम की भूमी पर खेती करते थे जहांके ये निवासी होते थे दूसरा है आपका पाही कास्ट पाही कास्ट का मतलब होता है ये दूसरे गाम में जाकर खेती करते थे दूसरा था मुजारियन तो मुझारियं करते थे यह कृस्क से भूमिक किराय पर लेकर कृशी कारी करते थे। और अगला जो है आपका मुगल काल में रुपे का सरवाधिक ड़लाई किस ने करी थी। जो coins की जो धलाई करी थी वो करी थी और एंग जिब के सासनकाल में start हुई थी और आना सिक्के का परचलन किसके काल में start हुआ था तो यह हुआ था आपका सहाजा के सासनकाल में, किसके सासनकाल में, सहाजा के सासनकाल में, आगे हम बात करते हैं देखिए सबसे बड़ा सिक्क संसब सोना का था और स्वान का सबसे परचली जो सिक्का था सोने का सबसे जो सिक्का बना था इलाई सिक्का नाम था आगे हम बात करते हैं कि 100-500 तक मंसब पराप्त करने वाले को क्या कहते थे यह कहते थे कितने मनसबदार थे टोटल थे 29 और मनसबदार के सिंख कितनी थी 79 और जहांगीर ने सवार पद में दो असपा तथा सिंग असपा की व्यवस्ता करी सरपर्थम यह पद महाबत खां को दिया जाता था अब हम बात करते हैं मराठो के उतकर्स के बारे में इसका उतकर्स किस प्रकार से हुआ मराठा समराज्य का संसापक सिवाजी था मराठा समराज्य का संसापक कौन था एक्जाम में यह पूस्ता है तो उसका संसापक था आपका सिवाजी और सिवाजी का जनम का हुआ सिवाजी का जनम हुआ 1627 में और उसके बाद हम बा में तो आप याद अखेगा इनके गुरु का नाम के अदर कॉंड देव आगे बढ़ते हैं देखिए सिवाजी ने सूरत को 1664 में एवं 1679 में लूटा था सबसे दो बार सूरत को लूटा था 1764 में 1664 में और 1669 में आगे हम बात करते हैं देखिए पुरंदर की संधी कब हुई थी यह हुई थी पुरंदर की संधी 1672 में सिवाजी ने क्या करा था पनहाला दुर्ग को बीजापूर से छीना था इसके बाद हम केवल के बात करेंगे कि मात्र 53 वर्स की आयू में तीन अप्रण 1680 इस भी को सिवाजी के मिर्ति हुई थी कब हुई थी 1680 में हुई थी और स संजे अपने कई बार देखा हुगा एक्जाम में आपने तो इसको बोलते हैं अस्ट पर्धान सिवाजी ने दर्वार में मराथी को भासा के रूप में नूट करा ठे या दर्वार की वो थी क्या कि दõूरде कर आपको एक एक्जाम में देते ता किसके सीवाजी के द्वारा कि आगे बात करते हैं सिवाजी के बात के अंदर सा सूरत उसको ऊपर दो बार उसने हमला करा और उसको लोटा आगे बात करते हैं देखिए राजाराम ने अपनी राजधानी सतारा को बनाया था और उसके बाद हम बात करते हैं राजराम की मिर्दु के बाद उसकी विद्वा पत्नी तारा भाई अपने चार वर्से पुत्रे सिवाजी साकेन का राज़ी बिशेक करवा कर मराठा समराजेक की वास्तविक संदक्षी का बनी थी और उसके बाद हम बात करते हैं कि साहु और तारभाई की बीच में युद हुआ था उस युद का नाम क्या युद का नाम था खेडा का युद कब हुआ था 1707 में कब हुआ था 1707 में और साहु ने 22 जनवरी 1708 को 17 में अपना राज़ी बिशेक कराया था यह कोशन भी इंपॉर्टन है आगे है 1713 इसमें साहु ने बाला जी विस्वनात को पेस्वा बनाया था उसके बाद पाल केड़ा का यूद 7 मार्च 1728 को बाजीराव पर्थम एवं निजामल मुल्क के बीच में हुआ था जिसमें निजाम की हालू ही थी निजाम के साथ मुंगी सिवगां की संदी हुई थी दिली पर अब बात करते हैं आकमर करने वाला पर्थम पेशवा कौन था उसका नाम क्या था बाजीराव पर्थम क्या था बाजीराव पर्थम 1740 में बाजी राव पर्थम के डायत हो गई थी और बाजी राव पर्थम मस्तानी नामक महिला से संबंध होने के कारण चर्चित में था अब बाजी राव मस्तानी आपने मूवी देखी होगी रंदीर कपूर और हिरोईन इसमें डीपी का पादुकोन है तो वो मूवी आदर आपने नहीं देखिए तो वो मूवी देखेगा आपको उसका डेडिकेशन उसका जील है कुछ चीछ को पाने का वो सब आपको साफ किया था मतलब परदान बण बन गया था बालाजी बाजी राव को नाना साहिप के नाम से भी जाना जाताक है याद रखीए गाना सहे उन्ने किस लार्व आ ता आगे बात करते हैं जल्की की संदि हैदरबाद के नेंचा वं बारव के मद्दे हुई ती अंतिम पेशवा जो था वो था बाजी राफ सेकंड ठीक है अंतिम पेशवा कौन सा जो था वो था बाजी राफ सेकंड 1776 में पुरंदर की संदी कब हुई थी 1776 में हुई थी पर्थम अंगल मराठा युद जो हुआ था 1782 में हुआ था और जो दूसरा जो युद वह था आपको याद अखना है देखिए आंगल युद पक्का पुस्ता है 1830 से 18805 के बीच में हुआ था जो तीसरा हुआ था 1817 से 1819 के बीच में हुआ था पेसवा बाजिराब सैकेंड ने कोरे गांव एवं अस्टी के जुद्ध में हारने के बाद फरवरी 828 में मैलक के सम्मुक आत्म समपक यह कोशन से इतना important नहीं है उसके बाद आपको मैं एक शीज़ और बताऊंगा देखिए आपको याद करना है यह यह सारे point आपको याद करना है फिलाल इस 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 बुक में से ुसमें से भी कुछ-kHi important मैं आपके लिए निकाल देता हूँ जैसेकि सूरत के संदी important है यह आप याद कर लीजेगा उसके बाद हम बात करते हैं पुरंदर की संदी यह भी important है यह आप याद कर येगा उसके बाद आपको याद करना है साला बाई की संधी और उसके बाद आपको याद करना है केवल और केवल गवालियर की संधी के बारे में ठीक है अगर आप लोग स्टेट का कोई एक्जाम दे रहे हैं तो आपको ये पूरा ही याद करना है स्टेट पीसे चले बच्चों को सभी याद करना है लेकिन आप SSC के पॉइंट अभी से केवल ये चार याद करिए इस से भार आपका खुश नहीं आएगा वर्स याद करिएगा सुरत की संदी कब हुई थी 1775 में पुरंदर की संदी कब हुई थी 1776 में सालाबाय की संदी हुई थी 1782 में और ग्वालर के संदी हुई थी आपकी 1817 में तो बच्चों आज के इस वीडियो में बस के वाल इतना ही हमने ये सब कवर करा और आपसे कहना चाहूंगा कि देखिए ये वीडियो की लैंद एक घंटे के आसपास पहुंचने वाली है तो इस विडियो का ओंसके तो अगर अपने नोटस नहीं बनाए हैं और भुक मैं highlight नहीं कर तो इस वीडियो और बाच करिएगा highlight जरूर कर गणा पर सबस्किव मार्केद में बड़ी इसान से मिल जाएगी और मैं आपसे अगेन कहना चाहूंगा कि कोई भी स्ट्रेंड अगर PDF देने के लिए तेयार है इस बुक का मुझको तो यह चोटी सी हैल्प है आप लोग हमारी यह हैल्प कर सकते हैं और मैं इसके जल से जल आपके सीजल से पहले कई सरे वीडियो बना दूँगा लेकिन देख तो आप प्लीज थोड़ा सपोर्ट करिए बाकी देखते हैं कि कब मेरा नेक्श वीडियो बनता है जैसे मेरा हाइलाइट होता है नेक्श पॉइंट जैसे मैं स्कैन करता हूं मैं जल्दी एक वीडियो लेकि आऊंगा जब तक हो पाता है इस चैनल को मैं चलाता हूं और आ सब्सक्राइब कर लीजिए अब यह चानल इतने खत्रे में नहीं है अगर आपको सयोग मिलते रहा तो यह चैनल बहुत जल्दी और भी ग्रोथ करेगा और अगर मैं आप बोलूंगा आप से कि पेटिम जैसी गुस्ताकी प्लीज यह ऐसा मजाक मत करिएगा कि पंदर दोनेशन करियेगा ठीक है बाइबाइब टेक केर एंड आल था बेस्ट